इस वीडियो में मैं moto g54 के कुछ Hidden Features के बारे में बात करूंगा। बहुत ही अमेजिंग फीचर हैं जो आपको g54 में मिलते हैं, राइट। तो इस बारे में मैं बात करने वाला हूं। तो कम से कम 15 से 20 फीचर्स मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, कोई भी पार्ट स्किप मत करना, क्योंकि वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है। Amazing features, hidden features के बारे में बात करने वाला हूँ। तो लाइव आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से कौन सा फीचर काम करता है और कैसे आपको इनेबल करना। सबसे पहले मैं पर्सनलाइजेशन सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्प्ले पर लॉन्ग टैप करके रखेंगे और यहाँ पर इतने सारे ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं, जैसे कि पर्सनलाइज, वॉलपेपर्स, विजिट्स और होम सेटिंग्स। तो सबसे पहले मैं पर्सनलाइज पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही हम पर्सनलाइज करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स ओपन हो जाती हैं, जैसे कि आप यहाँ से फॉन्ट्स भी चेंज कर सकते हैं, कलर्स भी चेंज कर सकते हैं, थीम्स भी चेंज कर सकते हैं, राइट। और बहुत सारी यहाँ पर सेटिंग्स हैं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि अगर हमें यहाँ पर क्लिक करना है अगर, सो इस तरह से होम स्क्रीन लेआउट आप चेंज कर सकते हैं, राइट। आपको जो लेआउट अच्छा लगता है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो एक सेटिंग्स ये हो जाती है। तो चलिए अब फॉन्ट्स देखते हैं। तो फॉन्ट्स हम यहाँ पर देखेंगे। फॉन्ट्स पर मैं एक बार क्लिक कर देता हूँ तो ये आ जाते हैं फॉन्ट्स। काफ़ी सारे फॉन्ट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, जो भी आपको अच्छा लगता है आप लगा सकते हैं। और मैं तीसरी सेटिंग्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप कलर्स चेंज कर सकते हैं, जैसा कि आप ये देख सकते हैं वॉलपेपर्स कलर्स हैं। वॉलपेपर में काफ़ी सारे कलर आ जाते हैं, जैसे कि नोटिफिकेशन वगैरह के यहाँ पर कलर भी हो जाते हैं। तो काफ़ी सारे यहाँ पर कलर्स हैं, राइट। तो मैं यहाँ पर ये कलर चूज़ कर देता हूँ और मैं जो है यहाँ पर वॉलपेपर कलर्स में और जाऊँ तो और भी काफ़ी सारे मिल जाएंगे। तो इस तरह से ये हो जाता है सेट। अब ये सेट हो जाता है। चलिए अब हम देखते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और ये हो जाता है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और ये आइकन की शेप वगैरह आ जाती है इसमें, राइट। तो आइकन की शेप हम चेंज कर सकते हैं कि किस तरह से आपको हेक्सागोनल शेप चाहिए या फिर सर्कल शेप चाहिए, राइट। तो इस तरह से बहुत सारी शेप्स हैं यहाँ पर। अभी मैं आपको और दिखा देता हूँ और क्या-क्या है इसके अंदर। तो यहाँ पर हम फिर से जाते हैं और ये देख सकते हैं आप जो यहाँ पर साउंड्स हैं उसमें भी काफ़ी सारा मिल जाता है, जैसे कि रिंगटोन सिम्स स्लॉट 1, उसकी क्या साउंड होने वाली है। और ये आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में आप अपनी साउंड्स यहाँ से जो भी आपको अच्छी लगती है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये काफ़ी सारे फीचर्स हो जाते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। और डिस्प्ले साइज़ की हम बात करें तो यहाँ पर डिस्प्ले का साइज़ भी आप इंक्रीज डिक्रीज़ कर सकते हो या फिर इस तरह से आप सेट कर सकते हो। बात करें फॉन्ट साइज़ की तो फॉन्ट साइज़ में भी हमने देखा कि जैसा कि फॉन्ट का साइज़ बढ़ जाता है, वो फॉन्ट स्टाइल था, ये साइज़ है। और हम बात करें अगर सिस्टम थीम की तो सिस्टम थीम में भी बहुत कुछ डार्क थीम आपको देखने को मिलता है, लाइट थीम आपको मिल जाएगा और ये भी बहुत कुछ है। तो पर्सनलाइज में हमने बहुत कुछ देखा। थीम्स की हम बात कर लेते हैं। सो थीम्स की हम बात करेंगे। थीम्स में ये आप देख सकते हैं, थीम्स में मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पर आपको बहुत सारे थीम्स मिल जाते हैं। आप थीम्स भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से। तो ये थीम आप इस तरह से चेंज हो जाएगा। आपने देखा जो हमारे आइकन थे वो भी चेंज हो चुके हैं, कुछ इस शेप में आ चुके हैं और ये बहुत कुछ चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर आप जो चाहें वो यहाँ से लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। चलिए अब हम सेटिंग्स ओपन कर लेते हैं फ़ोन की। तो जब हम सेटिंग ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी हमें बहुत सारे ऑप्शंस एंड फीचर्स मिलते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, अगर हमें बैटरी वगैरह की परसेंटेज शो नहीं हो रहा है अभी, राइट, तो बाय डिफॉल्ट शो नहीं है। अगर हमें शो करवाने हैं तो कैसे करते हैं, तो हम बैटरी पर हम क्लिक करते हैं एक बार। तो बैटरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिख रहा है बैटरी परसेंटेज, इसको इनेबल कर देंगे तो बैटरी की परसेंटेज शो हो जाएंगे, जो कि 57% बैटरी है। सो इस तरह से ये हो जाता है। चलिए हम और कुछ देखते हैं यहाँ पर क्या मिलने वाला है। तो वॉलपेपर में हम जाएंगे तो वॉलपेपर में भी आप बहुत सारे वॉलपेपर्स यहाँ को, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं।
और ये वॉलपेपर्स भी काफ़ी अच्छे लगते हैं, आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं, राइट। अब हम देखते हैं और क्या यहाँ पर मिलने वाला है। सिस्टम में जाते हैं तो सिस्टम की इन्फॉर्मेशन वगैरह मिल जाती है, परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं कि क्या क्या मिल रहा है। जेस्चर्स में जाते हैं तो यहाँ पर भी बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि स्वाइप फिंगरप्रिंट फॉर नोटिफिकेशंस और बहुत कुछ है यहाँ पर, वेक द डिस्प्ले, सो ये हो जाता है। और यहाँ पर हम देखें स्वाइप फिंगरप्रिंट्स, तो आप इस तरह से एक बार इस पर टैप कर देंगे तो ये इनेबल हो जाएगा और इस तरह से ये स्वाइप हो जाएगा फिंगरप्रिंट्स की मदद से। तो आप एक बार टैप करेंगे तो ये इस तरह से ये भी वर्क करने लग जाएगा, जैसे कि मैं करके दिखाता हूँ। तो जैसा कि मैंने अभी किया तो ये नोटिफिकेशन वगैरह ओपन हो चुके हैं और फिर से वापस चले जाते हैं दोबारा टच करने पर। तो ये इतना ज़्यादा अच्छा है इसमें फीचर। वेक वाली पे अगर हम क्लिक करते हैं वेक द डिस्प्ले पर, तो इस तरह से हम इसको इनेबल कर देंगे तो मूविंग द फ़ोन इस तरह से ये सेटिंग वगैरह काम करती हैं, राइट। एक बार हम इस तरह से इसको लॉन्ग टैप करके रखेंगे तभी सेटिंग जो है वो वर्क करेगी। चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पर ओपन कैमरा क्विकली। अगर आप कैमरा एकदम से ओपन करना चाहते हैं, राइट, तो इस तरह से एक बार हम क्लिक कर देंगे और आपका जो कैमरा है वो ओपन हो जाएगा अगर आप पावर बटन प्रेस करते हैं दो टाइम, राइट। अगर आप दो बार पावर बटन को प्रेस करके रखते हैं, प्रेस कर देते हैं, उसके बाद से ये कैमरा ओपन हो जाता है, जैसे कि अभी हुआ था। अब गाइज अब हम देखते हैं सिस्टम नेविगेशन में, राइट। सिस्टम नेविगेशन इस तरह से आप सिस्टम नेविगेशन चेंज करते हैं। सिस्टम नेविगेशन के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, gesture navigation and three buttons. अभी मैं थ्री बटन यूज़ कर रहा हूँ। और अब हम बात करते हैं इसके वन हैंडेड मोड की। तो वन हैंड मोड पे मैं क्लिक करता हूँ तो इस तरह से ये वन हैंड हो जाता है। वन हैंड का मतलब बेसिकली ये है, आप एक हाथ से अगर फ़ोन चलाते हैं तो आपका जो फ़ोन है वो छोटा हो जाता है, उसका स्क्रीन, राइट। सारी चीज़ें छोटा एक कोने में आने लगती हैं, जैसा कि अभी आपको दिख रहा है। तो इस तरह से आप ईजिली काम कर सकते हैं। एक और अमेजिंग फीचर बताता हूँ मैं आपको, क्विक कैप्चर। तो ये फीचर इसमें मिलता है, इसको आप इनेबल करते हैं तो तो आप इस तरह से अगर फ़ोन हिलाएंगे, जैसे कि आप ये देख रहे हैं अभी डिस्प्ले पर एनिमेशन दिख रहा है आपको, इस तरह से अगर आप फ़ोन हिलाते हैं तो आपका कैमरा ओपन हो जाता है, राइट। और आप इसको चेंज कर सकते हैं, चाहे तो रियर और फ्रंट या फिर ऑटो वगैरह कर सकते हैं। तो कोई भी कैमरा आप ओपन करवा सकते हैं इस तरह से हिला के फ़ोन को। तो ये काफ़ी अच्छा यूनिक फीचर मुझे लगा। चलिए नेक्स्ट फीचर की हम बात करते हैं, तो ये थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट। तो बेसिकली ये तो अभी बहुत सारे फ़ोन्स में आ चुका है, right. Three finger screenshot, three finger screenshot बहुत फ़ोन्स में हमें देखने को मिलता है, तो इसमें कोई यूनिकनेस नहीं है, राइट। तो आप इसको यूज़ करते हैं या फिर नहीं, कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं। चलिए एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि ये फास्ट टॉर्च। इसको आप इनेबल करेंगे और फ़ोन हिलाएंगे तो टॉर्च ऑन हो जाएगा इस तरह से, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। तो टॉर्च ऑन हो चुका है, मैंने फ़ोन हिलाया और ये आप देख सकते हैं, इसको हम ऑफ कर देते हैं। चलिए, क्योंकि हमें जलाना नहीं है, टॉर्च को बंद करके रखना है, राइट। तो ये हो जाता है। चलिए नेक्स्ट फीचर देखते हैं, तो ये है स्वाइप टू स्प्लिट। तो ये बेसिकली क्या है, यहाँ से आप मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। इसमें अलग सेपरेट फीचर दिया है, जबकि ये काफ़ी कम फ़ोन्स में ऐसा मिलता है। तो आप इस तरह से स्प्लिट कर सकते हैं स्क्रीन को। बेसिकली आप दो टास्क ओपन कर सकते हैं, या फिर आप हम कहें तो मल्टीटास्किंग आप करना चाहते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं, राइट। जैसे कि मैंने ये इस तरह से करके दिखाया आपको, मल्टीटास्किंग आप कर सकते हैं, एक ही स्क्रीन में दो टास्क एक साथ आप चला सकते हैं। तो ये तो बहुत ही टाइम से आ रहा है, लेकिन इसमें सेपरेट ये फीचर दिया है, ये अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट फीचर देखते हैं। तो नेक्स्ट जो फीचर है वो है पिकअप टू साइलेंस। तो अगर आप फ़ोन इसको इस तरह से उठाते हैं, इसको इनेबल करने के बाद, तो ऑटोमेटिकली फ़ोन जो है वो साइलेंट मोड पर आ जाता है। तो ये वैसे तो अच्छा फीचर है, काफ़ी मुझे अच्छा लगा है। आपको अच्छा लगा है या फिर नहीं, कॉमेंट्स में जरूर बताइए।
और नेक्स्ट फीचर में देखूँ तो वो है flip for do not disturb. तो डी एन डी आप ऑन कर सकते हैं इस तरह से फ्लिप करके, तो ये भी फीचर अच्छा है, इसको भी आप इनेबल कर सकते हैं आप चाहें तो। चलिए अब नेक्स्ट फीचर देखते हैं तो वो क्या है। तो नेक्स्ट में हम देखें तो मीडिया कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ये तो हर फ़ोन में ही आपको मिल जाएंगे, राइट। तो ये कोई ज़्यादा इतना बड़ा यूनिक फीचर नहीं है, राइट। सो इस तरह से मैंने बहुत सारे फीचर्स आपको बता दिए हैं। कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा है कमेंट्स में जरूर बताना। चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.